तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले एप्लीकेशन को देखते हैं। इसमें हम कैलकुलेट करने वाले हैं area of quadrant of a ellipse. एक ellipse है, उसके जो वन बाई फोर्थ है वो एरिया हमें निकालने वाले हैं। तो ये जो वन बाई फोर्थ है, आप स्ट्रिप ऐसे हॉरिजेंटल भी ले सकते हो, ठीक है ना। आप एलिमेंट्री जो स्ट्रिप है वो हॉरिजेंटल भी ले सकते हो और वर्टिकल भी ले सकते हो, ऐसे भी ले सकते हो, as you like as you wish. और इस ellipse का इक्वेशन होता है x square upon a square plus यहाँ से y square upon b square is equal to one, ठीक है। वेयर यहाँ पे x जो है, ए जो है वो मेजर एक्स ये वाला है ए, ठीक है, और ये जो बी है वो ये वाला पार्ट है, ठीक ना। तो ये वाली ए, ये ये अपना ए है, ये अपना बी है। I hope कि आपको पता होगा ये बात, ठीक है। तो यहाँ पर जो एलिमेंट्री, ये जो है एलिमेंट्री स्ट्रिप है वो मैं वर्टिकल लिया हूँ। तो यहाँ से आ, ये है जीरो लिमिट जाएगी यहाँ से, देखो यहाँ से x की वैल्यू, ये ओरिजिन है जीरो कॉमा जीरो है, x distance पे जाके स्मॉल एलिमेंट थिकनेस dx का एक डिफरेंशियल एलिमेंट लिया हूँ और यहाँ पे x की वैल्यू इस पॉइंट पे x में integration हो रहा है, तो x की वैल्यू यहाँ पे ज़ीरो है और यहाँ पर x की वैल्यू अपना a तक जाएगी, तो लिमिट जाएगा x का, जैसे जैसे स्ट्रिप आगे बढ़ेगा वैसे वैसे लिमिट एक्स ये जो है एरिया हमारा निकलते निकलते चला जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर x की वैल्यू ज़ीरो है और यहाँ पे x की वैल्यू dx, तो ये वाली चीज़। तो अगर तुम देखोगे यहाँ पर और इसकी जो हाइट है वो y मान लो, तो यहाँ पर इसको तुम बाहर निकाल लोगे, तो बाहर निकालने के बाद ये एलिमेंट कुछ ऐसे दिखेगा, ठीक है ना। और ये y है और इसकी जो थिकनेस है वो dx है। तो स्मॉल एरिया, स्मॉल एरिया जो आ जाएगा, small area of this element, वो small area d A that is यहाँ से y dx, ठीक है। और y dx ये स्मॉल एलिमेंट एरिया आ जाएगा। अब y को मुझे x के टर्म में लिखना है, तुम यहाँ तुम देख रहे होगे x square equal to a square plus यहाँ से y square upon b square equal to one है। तो यहाँ से मैं अगर इसको इंटीग्रेट करूँगा तो दो दो वेरिएबल है, y भी वेरिएबल है, x भी वेरिएबल है, तो y को मैं x के टर्म में लिखूंगा, ठीक है। तो यहाँ से मैं y की वैल्यू निकाल लेता हूँ, तो y square is equal to b square is equal to one minus यहाँ से x square is equal to a square. तो फाइनली इसको मैं लिख सकता हूँ a square minus x square upon a square, ठीक है। तो फाइनली जो b की, जो y की वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी a square minus x square और यहाँ से ए स्क्वायर और बी स्क्वायर, ये सब कुछ अंडर रूट, ठीक है ना। ये यहाँ से अंडर रूट प्लस माइनस। तो अब आप यहाँ से बात करोगे तो बी बाई ए और ये आ जाएगा a square minus x square under root दैट इज़ यहाँ से वाई प्लस माइनस, ठीक है। तो ये वाली जो चीज़ है यहाँ से y, और इसको मैं पुट कर दूंगा इक्वेशन फर्स्ट में, ठीक है। तो अगर मैं इक्वेशन फर्स्ट में इसको पुट दूंगा तो total area of total area of quadrant जो है, यहाँ पे टोटल एरिया ऑफ क्वाड्रेंट जो बन जाएगा वो जो बन जाएगा अपना एरिया ये integration of D A, और यहाँ से x की लिमिट जाएगी ज़ीरो टू ए, तो integration of D A मतलब यहाँ से बी बाई ए और यहाँ से a square minus x square under root that is यहाँ से डी एक्स, और यहाँ से ज़ीरो से ए तक अपना मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से जो एरिया ए जो मुझे दिखेगा बी बाई ए तो कॉमन आ गया, कांस्टेंट था बाहर आ गया, a square minus x square under root और का integration ज़ीरो से ए तक डी एक्स। अब तुम्हें ये फिर अगेन वही जो है ये काफ़ी बार यूज होता है ये वाला इंटीग्रल, तो integration ऑफ यहाँ से याद रखो a square minus x square under root, ठीक है ना, डी एक्स का जो फॉर्मेट है वो होता है यहाँ से variable x by two, variable x by two, इसको तुम्हें याद करना पड़ेगा, और यहाँ से a square minus x square under root और यहाँ से प्लस कांस्टेंट का square a square by two और यहाँ से साइन इनवर्स यहाँ से x by a, this is the integration of this function, ठीक है। तो इसको मैं यूज कर लूँ यहाँ पे, ठीक है, थोड़ा सा मैं पेन बदल लेता हूँ, तुम्हें फील आ जाएगी, ठीक है। चलो हरियाली ले लेते हैं। तो ये ये यहाँ से इस पे अगर मैं अप्लाई कर देता हूँ तो यहाँ से जो टोटल एरिया ए आ जाएगा वो आ जाएगा बी बाई ए, और ये यहाँ से हाँ इंटीग्रेट कर रहा हूँ तो x बाई ए, तो x by यहाँ से टू और a direct a square minus x square, ठीक है ना, और यहाँ से plus a square by two और साइन इनवर्स यहाँ से x by ए, और यहाँ x की लिमिट जो जा रही है, x की लिमिट जा रही है वो ज़ीरो से a तक जा रही है, ठीक है। अब ज़ीरो रखोगे तो लास्ट में ज़ीरो रखोगे तो सब ज़ीरो मिलेगा, तो मैं b by ए पहले अपर लिमिट a रखता हूँ, तो यहाँ से a by two और यहाँ से a square minus a square under root और यहाँ से plus a square by two और यहाँ से साइन इनवर्स यहाँ से और a divided by ए और यहाँ से माइनस ज़ीरो रखोगे तो सब ज़ीरो हो जाएगा, और अगेन ये जो है पूरा टर्म ज़ीरो हो गया, तो जो एरिया ए आ जाएगा वो आ जाएगा b by a, b by a और यहाँ से ए स्क्वायर बाई टू, ठीक है ना, और साइन इनवर्स यहाँ से वन आ जाएगा, ठीक है। अब साइन इनवर्स जो साइन इनवर्स वन की जो वैल्यू है वो पाई बाई टू या नाइन्टी डिग्री, ठीक है ना। तो मैं रेडियन में लिखूंगा क्योंकि मैं एरिया लिख रहा हूँ, तो यहाँ से ए ने ए कट गया तो b by a by two और यहाँ से पाई बाई टू, तो यहाँ से पाई बाई फोर और यहाँ से ए और बी, ठीक है। तो this is the area of Area of this is the quadrant area of the ellipse, quadrant area of ellipse. तो टोटल एरिया अगर कोई ellipse है, this is the ellipse, तो टोटल एरिया अगर चाहिए तो टोटल एरिया ऑफ इस ellipse की पूरी एरिया, इस ellipse की पूरी एरिया मान लो ए डैश है, that is four times A, that is pi A B, ठीक है ना। तो इससे आप ellipse की एरिया निकाल सकते हो, हमने सर्कल का निकाला। इस तरह से कैलकुलस का यूज करके आपको ये सारी बातें आपको क्लियर होनी चाहिए, ठीक है। Thank you.